डूंगरपुर जिले में सड़क सुरक्षा सप्ताह के तहत सीमलवाड़ा उपखंड मुख्यालय पर धम्बोला थाना पुलिस की ओर से जागरूकता रैली निकाली गई। रैली को सीमलवाड़ा एसडीएम व सीमलवाड़ा पुलिस उपाधीक्षक ने हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। इधर रैली में शामिल स्वामी विवेकानंद राजकीय विद्यालय के विद्यार्थियों ने आमजन को यातायात नियमों की पालना व सड़क सुरक्षा को लेकर जागरूक किया। डूंगरपुर जिले में जिला प्रशासन, परिवहन विभाग और पुलिस विभाग की ओर से सड़क सुरक्षा सप्ताह मनाया जा रहा है, जिसके तहत आमजन को सड़क सुरक्षा के प्रति जागरूक करने के लिए विभिन्न कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। इसी के तहत आज डूंगरपुर जिले की धम्बोला थाना पुलिस की ओर से सीमलवाड़ा उपखंड मुख्यालय पर जागरूकता रैली निकाली गई। सीमलवाड़ा खेल मैदान से सीमलवाड़ा एसडीएम विकास मोहन भाटी, सीमलवाड़ा उपाधीक्षक रामेश्वर चौहान ने जागरूकता रैली को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। जागरूकता रैली में स्वामी विवेकानंद राजकीय विद्यालय के विद्यार्थियों के साथ एसडीएम विकास मोहन भाटी, सीमलवाड़ा उपाधीक्षक रामेश्वर चौहान, तहसीलदार विवेक गरासिया, सीआई हजारीलाल मीना, सीबीओ लक्ष्मण कुमार डामोर भी शामिल हुए। रैली खेल मैदान से शुरू होकर सीमलवाड़ा कस्बे के विभिन्न मार्गों से होकर गुजरी और सीमलवाड़ा महादेव मंदिर पर जाकर संपन्न हुई। रैली के माध्यम से आमजन को हेलमेट व सीट बेल्ट लगाकर वाहन चलाने, यातायात के अन्य नियमों की पालना करने के साथ सड़क सुरक्षा के प्रति जागरूक किया गया। इधर स्कूल में बच्चों को यातायात नियमों की जानकारी भी दी गई। वहीं इसके बाद स्वामी विवेकानंद राजकीय विद्यालय में जागरूकता कार्यक्रम आयोजित हुआ। कार्यक्रम में सीमलवाड़ा पुलिस उपाधीक्षक रामेश्वर लाल ने स्कूली बच्चों को यातायात नियमों की जानकारी देते हुए उसकी पालना करने का आह्वान किया गया।